हेलो।
जय maa peetambara.
हाँ जी, जय maa पीताम्बरा रविंदर जी।
जी जी, इस सब बढ़िया है, मंगल है माँ भगवती की कृपा से।
कैसे हो गुरु जी आप? हाँ जी गुरु जी, तो मैंने आपकी यूट्यूब उस पे वीडियोस देखी थी आज ही।
जी। जी जी, उसमें कौन सी वीडियो देखी थी आपने?
गुरु जी मैं अभी तो वो देख रहा हूँ जो आपने एपिसोड बनाए हुए हैं ना, माता की साधना कैसे करनी चाहिए।
हाँ हाँ हाँ, एक गुरु जी जी, वो जो एपिसोड है वो माँ भगवती को अ, वास्तव में जो लोग प्राप्त करना चाहते हैं और उन्हें इष्ट देवी के रूप में, कुल देवी के रूप में पूजना चाहते हैं, जैसे कि पहले गुरुकुल होता था, गुरुकुल में इन विद्याओं के एक एक रहस्य को बताकर आगे बढ़ाया जाता है।
तो मैं अब हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
हाँ, तो उसी तरह से गुण रहस्य है वो, उसको तो भगवान के परम भक्त ही उन वीडियो को देख सकते हैं, समझ सकते हैं और उस मार्ग पे चल सकते हैं। जो स्वार्थवश, छल कपटवश अगर वो भगवती से जुड़ना भी चाहे ना, तो वो अ, चमत्कार के चक्कर में नहीं जुड़ पाएंगे।
सही।
तो वो तो वो तो बहुत बड़ी दिव्य आत्मा ही है जो ऐसे दिव्य रहस्यों को जान सकती है, समझ सकती है।
हाँ हाँ जी।
तो क्या अनुभूति हुई फिर उसको देखने के बाद आपको?
गुरु जी मैं आपको ना बताता हूँ, मैंने अ, कुछ एक साल पहले एक गुरु जी हैं, उनसे दीक्षा ली थी।
जी जी।
वो माता बगलामुखी की नहीं थी, वो और शक्ति साधना में ही एक और दीक्षा थी।
अ, हाँ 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 हाँ, ठीक है।
तो मैंने उनसे दीक्षा ली, वो अभी भी मेरे गुरु हैं, मैं उनका गुरु मंत्र जाप करता भी हूँ हर रोज।
जी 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 जी।
पर मेरा रुझान ना माता बगलामुखी की तरफ है थोड़ा। मेरा एक मित्र है, तो वो माता बगलामुखी की साधना वगैरह करते रहते हैं।
जी जी। हाँ हाँ।
तो उससे फिर मैं और भी वीडियोस आपके चैनल में भी और भी काफी चैनल्स में मैंने वीडियो देखी, तो मेरा रुझान माता की तरफ काफी बनता रहा, माता पीताम्बरा की तरफ।
जी जी।
पर मुझे ना कोई गुरुजी ज्ञान नहीं है, मैं बिल्कुल ही अभी आप बोलो कि अज्ञानी हूँ। और मुझे मा
नहीं तो जो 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 मनुष्य ऐसे भाव रखता है ना, वही कुछ ग्रहण भी कर पाता है। क्योंकि जब आप आपके मन मंदिर को पूरा खाली कर लोगे तो तभी वहां पे भगवान विराजमान हो सकते हैं।
हाँ जी।
अगर आपके मन में अहम है कि मुझे बहुत ज्ञान है, मुझे बहुत चीजें हैं, बहुत सारा मैं जानता हूँ, तो यह आपकी भूल है।
हो सके।
क्योंकि ये तो ब्रह्मास्त्र विद्या है।
हम्म।
इसके एक नजर से लोग तर जाते हैं माता रानी के।
हम्म, कर जाते।
तो सोच लो इनके इनके जो सदैव भक्ति का वर्णन करता है वो कितनी कृपा प्राप्त करता होगा।
हाँ जी।
वास्तव में माँ वो शक्ति है जिस शक्ति का हम कभी बखान नहीं कर सकते।
हम्म,
जितना करेंगे उतना ही कम ही कम ही करेंगे।
ठीक है गुरु उतना ही कम है।
हाँ, और दूसरी चीज की अ, जिस प्रकार से हम विद्यालय में पढ़ने जाते हैं
हाँ जी, बिल्कुल सही है।
हाँ जी।
तो विद्यालय कोई बहुत बड़ा विद्यालय होगा समझ लीजिए, लेकिन अगर पहली कक्षा का गुरु जो पढ़ाता है अपने को वर्णमाला, और पहली कक्षा में और बारहवीं कक्षा में भी गुरु हैं, लेकिन गुरु दोनों गुरुओं के बीच योग्यता तो है।
हम्म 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 हम्म,
एक गुरु वर्णमाला पढ़ा रहे हैं, दूसरे गुरु बड़ा जीव विज्ञान और बड़े बड़े रहस्य को पढ़ा रहे हैं।
हाँ जी।
तो इसी प्रकार से हम जब भक्ति आध्यात्म क्षेत्र में आते हैं तो हमें गुरुओं से आगे बढ़ते ही जाना पड़ता है।
हम्म हम्म
जब कई गुरु मिलते हैं तो फिर हमें सदगुरु मिलते हैं।
हम्म, सदगुरु मिलते हैं।
हाँ, जो जो अपनी आध्यात्मिक यात्रा को पूर्ण कर लेते हैं।
ठीक कह रहे हो गुरु जी आप।
वैसे माँ की भक्ति तो सत्संग से चालू हो जाती। सत्संग मतलब होता है भगवान की दिव्य कथाओं को सुनना संतों के मुखारबिंद से।
हाँ जी, हाँ जी।
तो वास्तव में अगर इनकी उपासना करना ही चाहते हो, माँ भगवती की कृपा पूर्ण प्राप्त करना ही चाहते हो, तो फिर दीक्षा लो और फिर विधिवत पद्धति से गुरु मार्गदर्शन से आगे बढ़ो, तो बिल्कुल आपको सफलता प्राप्त होगी।
हाँ जी।
बिल्कुल आपके जीवन में वह जो आशाएं है वो पूर्ण होगी।
हाँ जी, तो गुरु जी कोई आप मुझे एक बार थोड़ा मार्गदर्शन करें।
हाँ, मार्गदर्शन मार्गदर्शन ये है कि सबसे पहले हमारे जो भी बगलामुखी पीठ है या फिर आश्रम में जो भी व्यक्ति कांटेक्ट करता है, हमें ये ज्ञात होता है कि उस भक्त को बगलामुखी माँ की शरण किस लिए लेना है, क्योंकि वह भक्त तो किसी न किसी प्रकार से वो कहीं से तो दुखी है या तकलीफ में है, जिसके कारण उसे माँ भगवती की स्तुति करने का अवसर प्राप्त हुआ।
अ, मैंने हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
तो हमारे यहाँ से एक बार उसका भाग्य चक्र का संपूर्ण विवरण उसे बताया जाता है, भाग्य चक्र की संपूर्ण जानकारी दी जाती है।
हाँ जी, सही कह रहे हो।
साथ ही baglamukhi साधना करने के साथ ऋणों से मुक्ति के लिए भी उन्हें उपाय बताए जाते हैं कि भविष्य में तुम ये ना सोचो कि माँ भगवती की साधना करने के साथ साथ जो तुम्हारे जीवन में ऋण लगे तो उन ऋणों को मत भूल जाना।
ठीक है जी। हम्म।
तो उन ऋणों के बारे में और baglamukhi साधना करने में जो और सावधानी आपको ध्यान देना चाहिए, इनके बारे में बताया जाता है।
ठीक है।
फिर आपकी फिर दीक्षा होती है, अर्थात कि आप सत्य हो या असत्य हो, आप किस भाव से माँ की साधना करना चाहते हो, अगर आप में वह गुण है, आप में वह योग्यता है, तो ही आपको हमारे परिवार से, यहाँ आश्रम से, यहाँ गुरुकुल से आपको आशीर्वाद प्राप्त होगा, दीक्षा प्राप्त होगी और आपको मार्गदर्शन प्राप्त होगा।
हम्म।
जिस प्रकार से माँ भगवती के बहुत सारे पीठ है भारतवर्ष में, कई पीठ ऐसे भी है जहाँ व्यापारीकरण चल रहा है, जहाँ पर अगर आप पैसे देते हो तो चाहे आप अच्छे कार्य के लिए करवाओ या बुरे कार्य के लिए करवाओ, वो आपका पैसा ले लेंगे और आपके कार्य करने के लिए आपको हाँ बोल देंगे।
ठीक। हाँ जी। अच्छा।
समझ रहे हैं?
हम्म हम्म हम्म, हाँ जी, हाँ जी।
तो सत्य और असत्य को जाने बिना बिना किसी के लिए कर्मकांड करना और किसी के लिए प्रार्थना करना भी उतना ही बड़ा पाप है।
समझ रहे हैं आप बात?
सत्य और असत्य क्या होता है? अ, मतलब
सत्य और असत्य यह होता है कि बहुत सारे लोग माँ भगवती की शरण अच्छे कार्य के लिए लेते हैं
अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है, मतलब प्रयोजन क्या है?
और बहुत सारे लोग, हाँ, प्रयोजन, और बहुत सारे लोग किसी की जान हानि के लिए, किसी के नुकसान के लिए, किसी को तबाह करने के लिए।
हाँ, शत्रु के लिए।
समझ गए ना बात मेरी?
हाँ हाँ, मैं समझ गया, समझ गया।
हाँ, तो एक अच्छा साधक जब होगा तो सबसे पहले उसके भाग्य चक्र को देखेगा, जानेगा, समझेगा कि ये भक्त भगवान की शरण लेना चाहता है, ये अपना आत्म कल्याण, अपना आत्म उद्धार करना चाहता है, तो उसे गुरुकुल से आशीर्वाद प्राप्त होगा।
हम्म हम्म,
और कोई व्यक्ति छल से आया उस व्यक्ति को यहाँ से सानिध्य नहीं दिया जाता।
ठीक है,
आप समझ गए होंगे मेरी बात को।
मैं मैं समझ गया गुरु। तो ये भाग्य चक्र जैसे, ये कैसे, मतलब कुंडली होती है कोई?
अगर हाँ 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 हाँ, मेरी एक बात सुनो, मेरी एक बात सुनो।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
देखिए, भारतवर्ष में अनेक नदियां हैं। ये नदियां कभी नालों से गुजरती हुई, कहाँ से गुजरते हुए समुद्र तक पहुंच जाती है, लेकिन जब समुद्र में पहुंच जाती है ना तो अपना अस्तित्व भूल जाती है।
ठीक है। हाँ जी।
इसी प्रकार से बरसात का जो जल है, बरसात का जल अगर नीचे गिर गया, घर के छत से नीचे गिरता है तो वो नाला, फिर बड़ा नाला, फिर नदी, फिर बड़ी नदी, फिर महानदी, फिर बड़ी महानदी और फिर समुद्र तक जाता है।
हम्म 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 हम्म,
तो अगर आप ऐसी कोई शक्ति की उपासना कर रहे हो, समझ रहे हैं, जो सोने का गोला हो, अब वो सोने के गोले से अनेक आप बना लो, आभूषण बना लो, तो आप आपके हाँ, मार्ग तक पहुंच जाओगे।
हाँ जी। हम्म हम्म, हाँ जी। ठीक है।
जिस प्रकार से रास्ते बहुत सारे होते हैं, लेकिन नेशनल मार्ग अलग होता है, नेशनल हाईवे अलग होता है।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
नेशनल हाईवे से निकलोगे तो मंजिल तक पहुंच जाओगे, और गांव की पगडंडी से घूमते रहोगे ना तो फिर कभी आपको वहां नहीं। तो जब किसी महाविद्या की आप भक्ति करते हो तो उस महाविद्या की परंपरा में गुरु परंपरा से कुछ इष्ट देवी देवताओं की पूजन की परंपरा होती है।
हम्म हम्म,
तो सबसे पहला तो स्तंभ मूलाधार होता है।
ठीक है।
तो जब जब गुरु परंपरा से पूजा आराधना करोगे और पुरुष शरण आपके होगे तो बराबर वो मूलाधार एक्टिवेट होगा।
ठीक है। हम्म हम्म,
मूलाधार एक्टिवेट हो एक्टिवेट होगा तो ऊर्जा ऊपर उठेंगी। उसके लिए थोड़ा सा परिश्रम भी करना पड़ेगा।
ठीक है।
तो वो जब दीक्षा हो जाएंगी, ये सजेशन भी आपको मिलेगा, कहना निश्चिंत रहिए।
हाँ जी। ठीक है।